Hey guys, I am Sapna Patni and welcome to my channel Shiksha House. तो दोस्तों, आप सभी को पता है आज है 15 जनवरी, जो कि मनाया जाता है आर्मी डे के रूप में। आज हम जो बात करने वाले हैं हमारी इंडियन आर्मी के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, इस सेशन को ध्यान से देखना, बहुत ही ज़बरदस्त सेशन होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन।
आज के सेशन में हम लोग बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं इंडियन आर्मी से रिलेटेड। और हर साल 15 जनवरी को मनाया जाता है आर्मी डे। और आज हम लोगों ने 73rd foundation day Indian army का सेलिब्रेट किया है।
आर्मी डे क्यों सेलिब्रेट किया जाता है ये जानते हैं। 15 जनवरी 1949 को हमारे first Indian commander in chief बने थे, जो कि जनरल के एम करियप्पा थे, जो पहले भारतीय बने थे, फर्स्ट इंडियन थे जिन्होंने चार्ज लिया था। और इन्होंने किनसे चार्ज लिया था? जनरल फ्रांसिस बूचर से लिया था। ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा कि किससे चार्ज लिया था और कौन पहले भारतीय थे जिन्होंने चार्ज लिया था कमांडर इन चीफ का। इस साल 2021 की बात करें तो ये 73rd army day के रूप में बनाया गया है और इस आर्मी की स्थापना 1 अप्रैल 1895 को की गई थी। एक और बात जान लें कि ये जो इंडियन आर्मी है, इंडिया में मॉडर्न आर्मी की स्थापना सबसे पहले 1776 में ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा कोलकाता में की गई थी। और आर्मी डे इसलिए भी सेलिब्रेट किया जाता है क्योंकि 15 जनवरी को ही पावर ट्रांसफ़र हुआ था लास्ट इंग्लिश कमांडर से नए कमांडर इन चीफ जनरल जो कि बने थे जनरल के एम करियप्पा को। हर साल कुछ ना कुछ थीम रखी जाती है आर्मी डे को सेलिब्रेट करने के लिए, पर इस साल अभी तक थीम नहीं बताई गई है। पर इस साल को ऑर्गेनाइज करने के लिए एक मैराथन रखा गया है जिसका नाम रखा गया है विजय रन, जो कि 1971 में पाकिस्तान पर भारत की जीत के लिए स्वर्णिम विजय वर्ष समारोह का आयोजन किया गया है। तो ये बात याद रखिएगा कि अभी तक इसकी कोई थीम नहीं बताई गई है, पर मैराथन रखा गया है जिसका नाम विजय रन है। और दोस्तों, हर साल अलग-अलग थीम के साथ पूरे भारत में और आर्मी कमांड सेंटर पर सेलिब्रेट किया जाता है इंडियन आर्मी डे। जैसे कि 2020 की theme digital transformation of defence रखी गई थी। 2021 की थीम नहीं बताई गई है, मैंने आपको पहले ही बताया है। लेकिन ये बताया गया है कि इस साल 2021 में मैराथन ऑर्गेनाइज करवाने वाले हैं जिसका नाम विजय रन रखा गया है।
अब यह जानते हैं कि indian army day कैसे सेलिब्रेट किया जाता है। तो आज का दिन जो सेलिब्रेट किया गया है वह 73rd army day के रूप में सेलिब्रेट किया गया है सभी आर्मी हेडक्वार्टर्स में। तो इसमें बहादुरी पुरस्कार और सेना मेडल दिए जाते हैं। आर्मी के वेरियस हेडक्वार्टर में मिलिट्री परेड होती है और इस परेड में हवाई स्टंट और बाइक पिरामिड भी दिखाए जाते हैं। आपने देखा होगा बाइक में एक के ऊपर एक या फिर कहें कुछ चार पांच लोग होते हैं जो कई सारे स्टंट करते हैं, जो कि बेहतरीन स्टंट होते हैं। इंडियन आर्मी अपनी बेहतरीन चीज़ें दिखाती हैं इस आर्मी डे को सेलिब्रेट करने के लिए। आर्मी की बात करें तो उनकी परेड बहुत ही ज़बरदस्त होती है। I am sure आप सभी ने बचपन में देखी होगी। वहीं से हम जोश आता है कि अपने भारत के लिए कुछ कर सकें और बहुत ही ज़बरदस्त फीलिंग होती है वो। चलिए नेक्स्ट हम के एम करियप्पा के बारे में बात करें, जो कि फर्स्ट कमांडर इन चीफ बने थे 15 जनवरी 1949 को। के एम करियप्पा का जन्म 28 जनवरी 1899 को कुर्ग प्रांत में हुआ था, जो कि कर्नाटका में है अब। इन्होंने मात्र 20 साल की उम्र में ब्रिटिश इंडियन आर्मी ज्वाइन करी थी। इसके अलावा इन्होंने वेस्टर्न बॉर्डर को संभाला था इंडो पाक वॉर 1947 में। और हम बात करें अगला, जो कि भारत पाक की आज़ादी के समय की है। इन्होंने भारत पाक के आज़ादी के समय दोनों देशों की सेनाओं के बंटवारे की भी जिम्मेदारी दी गई थी, ये भी याद रखिएगा। इन्होंने ही जय हिंद का स्लोगन अडॉप्ट किया था। हम लोग हमेशा सुनते हैं, बोलते भी हैं, ये इन्हीं के द्वारा अडॉप्ट किया गया था। ओके दोस्तों, चलिए 1953 में करियप्पा आर्मी से रिटायर हो गए थे। उसके बाद इंडियन आर्मी में जो हाईएस्ट रैंक होती है वो फील्ड मार्शल की होती है। अगर फील्ड मार्शल की पोजीशन की बात करें तो आज तक केवल दो ही लोगों को यह पोजीशन मिली है। यह पोजीशन एक ऑनर के तौर पर दी जाती है। सबसे पहले सेम मानेकशॉ को दी गई थी 1973 में और बाद में 1986 में दूसरा जो फील्ड मार्शल का पोजीशन दी गई वह के एम करियप्पा जी को दी गई थी। ठीक है, चलिए अब छोटी-छोटी चीज़ें भी जान लेते हैं जो आर्मी के अंदर आती हैं। और अब हम बात कर लेते हैं आर्मी के स्ट्रक्चर के बारे में। तो दोस्तों आप देख ही सकते हैं आर्मी का स्ट्रक्चर क्या है। तो हमारे आज के current army chief general Manoj Mukund Naravane ji हैं और यह 31 दिसंबर 2019 को बने थे। अब हम इसमें जनरल की बात करें तो इनके पास 4 स्टार रैंक होता है और फील्ड मार्शल के पास 5 स्टार रैंक होता है और यह ऑर्डर होता है ये इस एक तरह से। तो आर्मी में सबसे छोटी यूनिट सेक्शन होती है जिसमें 10 लोग होते हैं और सेक्शन को जो लीड करता है वह हवलदार करता है।
इसके ऊपर की बात करें तो आता है प्लेटून, और प्लेटून को जो लीड करता है जेसीओ करता है, जो कि जूनियर कमीशन ऑफिसर होता है, और इसके अंदर 30 लोग होते हैं। इसके ऊपर की बात करें तो राइफल कंपनी आती है, जो कि लीड करता है लेफ्टिनेंट कर्नल या मेजर होता है, और यह 3 प्लेटून को लीड करता है, मीन्स 90 लोगों को लीड करता है, ठीक है। इसके ऊपर आए तो बटालियन या रेजिमेंट आता है, जिसको लीड करता है कर्नल, और इसके अंदर जो आते हैं 4 राइफल कंपनी होती है। इसके भी ऊपर की बात करें तो ब्रिगेड आता है, जिसको हेड करता है ब्रिगेडियर, और जिसमें 3 बटालियन आती हैं और कई सारे सपोर्ट एलिमेंट्स भी आते हैं। तो ब्रिगेडियर के ऊपर की बात करें तो डिवीज़न आता है, जिसको लीड मेजर जनरल करते हैं। और इसके अंदर की बात करें तो ये 3-4 ब्रिगेड्स को लीड करता है। और इसके ऊपर की बात करें तो इसी तरह से इसके ऊपर आता है कॉप्स आता है, जिसको लीड करता है लेफ्टिनेंट जनरल, और इसमें 3-4 डिवीज़न आते हैं। लास्ट में बात करें तो आता है ऑपरेशनल कमांड, जिसको भी यह लीड करता है वह लेफ्टिनेंट जनरल ही होता है। यह सेम रैंक के होते हैं पर यह ऑपरेशनल कमांड को देखते हैं। यह रिपोर्ट करते हैं फाइनली, जो ऑपरेशनल कमांड को लीड करते हैं लेफ्टिनेंट जनरल, वह डायरेक्ट रिपोर्ट करते हैं फाइनली आर्मी हेडक्वार्टर को, जहां पर हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ रहते हैं। और यह जाने कि आर्मी ट्रेनिंग सेंटर भी इन्हीं के अंडर आता है। तो ये हमने जाना स्ट्रक्चर आर्मी का, यह बेसिक नॉलेज है जो आप सभी को पता होना चाहिए। जैसे कि सेक्शन को लीड प्लाटून, और इसको राइफल कंपनी, और इसके ऊपर आता है बटालियन, इसके ऊपर आता है ब्रिगेड, और इसके ऊपर आता है डिवीज़न, कॉप्स, ऑपरेशनल कमांड, और सबसे ऊपर आता है आर्मी चीफ, ठीक है। तो ये पूरा चार्ट है जो आपको पता होना चाहिए। अब हम बात करें आर्मी के रैंक बैजेस के बारे में, जिसमें सिपाही, लेंस नायक, नायक, हवलदार, इसी तरह से इसकी आगे रैंक आती रहती हैं। आप अगर NDA क्लियर करते हैं तो सबसे पहले आप बनेंगे लेफ्टिनेंट, फिर उसके बाद कैप्टन बनेंगे, मेजर बनेंगे, लेफ्टिनेंट कर्नल बनेंगे, फिर कर्नल बनेंगे, brigadier, major general, lieutenant general, general, और लास्ट में आता है हमारा फील्ड मार्शल, जो कि 5 स्टार रैंक है। तो ये सारे रैंक बैजेस हैं जो इंडियन आर्मी में यूज़ होते हैं। तो आप ये पूरा चार्ट देख सकते हैं इस पे कि किस किस हिसाब से इसकी रैंक बढ़ती जा रही है, ठीक है। लास्ट पार्ट में हम अब कुछ इंडियन आर्मी के बारे में चीज़ें और जान लेते हैं, जिसमें आता है Indian army 4th largest standing army है वर्ल्ड में, यूएस, रसिया और चाइना के बाद। आर्मी की बात करें तो हाईएस्ट बैटल ग्राउंड पे जो कि सियाचिन ग्लेशियर है, वहाँ पर लड़ाई करी है, ये रिकॉर्ड रखा है, जो कि सी लेवल से 5000 मीटर ऊपर है। इंडियन आर्मी के पास हाई एल्टीट्यूड वॉरफेयर स्कूल भी है, जो कि वर्ल्ड का most elite military training centre माना जाता है। इसके बाद बात करें तो गोरखा रेजिमेंट इंडियन आर्मी की ओल्डेस्ट रेजिमेंट है, जिसमें हिटलर ने भी एक बार कहा था कि हमें गोरखास मिल जाएं तो दुनिया की कोई भी आर्मीज़ मुझे हरा नहीं सकेगी, ठीक है। और हमारे पास ओल्डेस्ट पैरामिलिट्री फोर्स भी है, जो कि आसाम राइफल है, जिसे 1835 में बनाया गया था। एक और ख़ास बात करें इंडियन आर्मी की, तो इंडियन आर्मी ने कभी भी फर्स्ट अटैक नहीं किया है, तो हम लोगों में एक ख़ास बात है, ठीक है। और हम लोग अगर वायलेंस में बिलीव नहीं करते हैं, लेकिन अगर कोई हमें सामने से वायलेंस करे हमारे ऊपर, तो हम लोग पीछे भी नहीं हटते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने indian army day कैसे सेलिब्रेट किया जाता है, कौन फील्ड मार्शल बने थे, और जो भी चीज़ें हैं इंडियन आर्मी से रिलेटेड हमने इस टॉपिक को क्लियर किया। तो आज ये था दोस्तों इम्पोर्टेंट सेशन जो हमने जाना इंडियन आर्मी के बारे में। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। Thank you so much.